Reunion होने से पहले मिलने वाले कुछ साइन, संकेत या कुछ चीज़ें जो घटित होंगी जब आपका Reunion होने वाला होगा आपके पर्सन के साथ, आपके सोल कनेक्शन के साथ, आपके सोलमेट या ट्विन फ्लेम के साथ। मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, इससे पहले कि इस वीडियो को मैं, इस वीडियो में मैं आगे बात करूँ, सबसे पहले मैं बहुत से लोग जिन्होंने ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को मुझे इतनी सारी विशेस, ब्लेसिंग्स और लव भेजे, इतने सारे मुझे मैसेज करे और इतना मेरे दिन को पॉजिटिव बनाया, उसके लिए मैं सबसे पहले thank you कहना चाहूँगी। Thank you so much and God bless you all. हमारी ज़िंदगी में कुछ भी अच्छा या बुरा होने वाला होता है, उससे पहले हमें कई साइन, सिग्नल, संकेत मिलते हैं। अब जो व्यक्ति थोड़ा डीप है, थोड़ा ऑब्जर्वर है, तो वो उन संकेतों को समझ पाता है या समझ पाती है, और जो नहीं है इतने डीप वो नहीं समझ पाते। कोई भी बुरी घटना या कुछ बहुत अच्छा होने वाला होता है तो हमें संकेत मिलते हैं। तो जब किसी की लाइफ में उसके सोल कनेक्शन के साथ वो एक होने वाला है, जब उसकी कोई डिज़ायर फुलफ़िल होने वाली है, है ना, तब भी यूनिवर्स उसको बहुत संकेत देते हैं। यूनिवर्स की एनर्जीज उसको बहुत संकेत देती है। मानो जैसे यूनिवर्स की एनर्जी खुद बहुत खुश हैं, मानो झूम रहे हैं। इतने साइन सिग्नल मिलते हैं उस वक्त जब व्यक्ति का Reunion होने वाला होता है उसके पर्सन के साथ, उसके सोल कनेक्शन के साथ, उसकी सोलमेट के साथ या उसके ट्विन फ्लेम के साथ। मेरे बहुत से क्लाइंट्स हैं जिनके Reunion हुए हैं, कईयों की शादियां भी हुई हैं और उनके Reunion होने से पहले उनको काफ़ी साइन संकेत मिल रहे थे। कुछ दो से तीन चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस वीडियो में। पहला संकेत जो आपको मिलेगा आपके Reunion से पहले वो है ड्रीम के थ्रू। सिगमंड फ्रॉइड, जिनको कि फादर ऑफ साइकोलॉजी भी कहते हैं, जिनकी थ्योरीज रिसर्च बहुत ज़्यादा फेमस है, उन्होंने कहा है कि हमें हमारे सपनों को अच्छे से ऑब्जर्व करना चाहिए। किस तरीके के सपने हमें आ रहे हैं, हमें उन्हें अच्छे से डिकोड करना चाहिए। सपनों के थ्रू हमें बहुत ज़्यादा गाइडेंस मिल सकती है। ओके, सपनों को लेके मैंने भी बहुत कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है और सपनों के थ्रू मुझे भी पर्सनली बहुत गाइडेंस आती है और सपनों को मैं बहुत अच्छे तरीके से डिकोड भी कर पाती हूँ। मेरी पूरी इवन जीवन में ही मुझे सपनों के थ्रू बहुत गाइडेंस आई है और आफ्टर अवेकनिंग तो मतलब बहुत सी चीज़ें जो मैं मतलब हल निकाल पाई हूँ वो ड्रीम्स के थ्रू ही है। ओके, तो सिगमंड फ्रॉइड ने कहा है कि सपनों को अच्छे से ऑब्जर्व करना चाहिए। तो जितने भी लोग रिलेशनशिप की डिज़ायर में हैं, आफ्टर अवेकनिंग वो किसी से मिले और उनको बहुत ज़्यादा सोल कनेक्टिविटी हुई और वो चाहते हैं कि इस पर्सन के साथ वो एक हो जाए, उनका यूनियन हो जाए, बट ज़्यादातर उनके बीच में शुरू में सब कुछ काफ़ी ठीक रहता है, लेकिन धीरे थोड़ा थोड़े समय के बाद जो है वो एक दूसरे के ऊपर हावी हो रहे होते हैं या फिर एक दूसरे से भाग रहे होते हैं। एक सेपरेशन फेस आता है उनके बीच में और ये सेपरेशन फेज़ जो है प्रिपरेशन फेज़ है, यहाँ पे उन्हें खुद पे काम करना होता है। तो जो भी लोग सेपरेशन फेज़ में लो पे ना रह के निरंतर खुद पे काम कर रहे हैं, हर लेवल पे काम कर रहे हैं और जो धीरे धीरे हाई वाइब पॉजिटिविटी में आने लगते हैं, तो उनके अंदर एक बैलेंस होने लगता है, ठीक है, उनके अंदर ही एक इनर यूनियन होने लगता है। अब जब उनके अंदर ही इनर यूनियन हो रहा है तो उनको सपने में भी दिखाई देता है कि वो और उनका जो पर्सन है वो आपस में बहुत खुश हैं, बहुत बैलेंस हैं, पीसफुल एनर्जी, काम, रिलैक्स, ऐसे उनको दिखाई देगा सपने में। मतलब जब आपका Reunion आपके पर्सन के साथ होने वाला है तो उससे पहले आपको ज़रूर सपना आएगा कि आप और आपका पर्सन जो है आपस में बहुत खुश हैं, प्रेम पूर्वक हैं, एक दूसरे की बहुत केयर कर रहे हैं, प्यारी सी आपकी जोड़ी बनी हुई है, बहुत पीसफुल, काम, रिलैक्स एनर्जी है। ऐसे में आप देखोगे एक दूसरे को, ठीक है। अब बहुत से लोग कहेंगे कि हमें तो हमारे पर्सन के बहुत सपने आते हैं, लेकिन वो सपने कुछ और ही प्रकार के आते हैं। जैसे उनको सपने में दिखता है कि उनका पर्सन रो रहा है या सो रहा है या दुखी है या परेशान है या हाई सेक्सुअल हो रखा है या उनका आपस में सामंजस्य नहीं बैठ रहा है या उनके जीवन में जो उनके पर्सन के जीवन में कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है तो वो उनको दिखाई देती है। बट ऐसी पीसफुल एनर्जी नहीं दिखाई देती है। जितना मैंने अभी तक नोटिस करा है, बहुत कम लोग हैं जिनको कि ऐसा दिखाई दिया हो ड्रीम में कि वो और उनका पर्सन आपस में बहुत खुश हैं। लोग मतलब ऐसी कल्पनाएँ करते रहते हैं, बैठे-बैठे विजुअलाइजेशन करते रहते हैं इस चीज़ की, बट ड्रीम में उन्हीं लोगों को दिखाई देता है ऐसा कि उनका पर्सन और वो आपस में बहुत खुश हैं, बैलेंस हैं, जिनके कि अंदर एक्चुअली में एक यूनियन हो रहा है। जो भी पॉजिटिविटी जिन भी कामों में वो लगे हुए हैं उनकी वजह से जो उनके अंदर एक इनर बैलेंस हो रहा है, उसकी वजह से ड्रीम में भी उनको दिखाई देता है कि वो और उनका पर्सन की प्यारी सी जोड़ी बनी हुई है, बहुत रिलैक्स हैं, काम है, हैप्पीनेस में है, एक बैलेंस बना हुआ है, खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, ठीक है। तो it's a sign कि अंदर एक बैलेंस हो रहा है तो बाहर भी आपकी डिज़ायर ज़रूर फुलफ़िल होगी। और ना केवल डिज़ायर, ऐसा अगर आपको कभी भी सपना आता है जिसमें कि आप देखते हो कि आप अपने पर्सन, अपने पार्टनर के साथ जोड़ी में हो और बहुत खुश हो, बैलेंस हो, तो उन दिनों आप देखना आपकी लाइफ में और भी बहुत से जो बिगड़े हुए काम थे वो भी मतलब सुलझने लग जाएँगे, बनने शुरू हो जाएँगे। तो पहला संकेत यही है कि आपको सपने में दिखाई देगा कि आप दोनों की प्यारी सी जोड़ी बनी हुई है, बहुत खुश हैं, कोई चिड़चिड़ाहट नहीं, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, बहुत ही रिलैक्स पीसफुल एनर्जी में आप दोनों साथ में एक दूसरे के होंगे प्रेम पूर्वक। ओके, अंदर एक बैलेंस हो रहा है, बाहर भी जोड़ी बनेगी आपकी और Reunion ज़रूर होगा, ठीक है। सपने में ये प्यारी सी जोड़ी अपने पार्टनर के साथ बने हुए देखना, बहुत प्रेम पूर्वक, सामंजस्य पूर्वक अपने आप को देखना अपने पार्टनर के साथ, ये बहुत अच्छा साइन है, ठीक है। बाय the way, अगर आप रिलेशनशिप में ऑलरेडी फुलफिल हो, आप अपने पार्टनर के साथ ही हो अपने जीवन में, आपका ऑलरेडी Reunion हो रखा है और उसके बाद भी आपको इतना ब्यूटीफुल ड्रीम आता है, तो आप ये देखना इस ड्रीम के आने के दो तीन दिन के अंदर ही बहुत से जो आपके बिगड़े हुए काम थे वो सुलझने लग जाएँगे, बहुत सी चीज़ें अच्छी अच्छी होनी शुरू हो जाएँगी। ओके, तो पहला ये। दूसरा संकेत जो आपको आपके Reunion से पहले मिलेगा वो है ट्रिपल टू या फोर टाइम टू नंबर की सिंक्रोनिसिटी। आपको रिलेशनशिप की डिज़ायर है, आपको अपने जो भी आपका सोल कनेक्शन है आपको बहुत डिज़ायर है और आप सेपरेशन फेस में हो, आप निरंतर खुद पे काम कर रहे हो, आप हाई वाइब में आने लग गए हो, पॉजिटिविटी में हो, तो जब ये नंबर आपको लगातार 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 दिखाई दे रहा होगा तो आप समझ लें कि Reunion जो है करीब है, ठीक है। सेकंड संकेत ये, ब्रह्मांड की एनर्जी ये नंबर के थ्रू आपको बताने की कोशिश कर रही होंगी कि आपकी जोड़ी या आपका मिलन यूनियन होने वाला है। ओके, तीसरी चीज़ जो आपके साथ होगी जब आपका Reunion होने वाला होगा आपके पर्सन के साथ, वो है ऑब्वियसली आप हाई वाइब में होंगे, क्योंकि हाई वाइब्रेशन में ही व्यक्ति का जो है Reunion होता है, तो आप हाई वाइब में होंगे, बहुत पॉजिटिविटी में होंगे। तो जो आपकी पॉजिटिविटी है या आपकी पोटेंशियल है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा आपको एप्रिसिएशन रिसीव हो रही होगी कई जगह से। ओके, मतलब जब आप अपने सोल कनेक्शन के साथ एक होने वाले होंगे, उस दौरान उस समय के आसपास लोग आपकी पॉजिटिविटी या आपकी जो पोटेंशियल है उसकी वजह से आपको बहुत अप्रिशिएट कर रहे होंगे आप, और उस दौरान आप बहुत खुश होंगे, बहुत लाइट हैप्पीनेस की एनर्जी में होंगे एंड बहुत बहुत अच्छा फील कर रहे होंगे। और उस वक्त एक और चीज़ आपके साथ हो रही होगी कि आपके जीवन में हाई वाइब्रेशनल पॉजिटिव और ऐसे जैसे होते हैं ना पावरफुल कपल्स, पावरफुल जोड़ियाँ जो आपस में बहुत खुश हैं, बहुत प्रेम में हैं और साथ में ग्रो कर रही हैं, ऐसे लोग आपके जीवन में उस वक्त आ रहे होंगे। ऐसी एनर्जी में जब आप होंगे तब भी देखना आप, अगर आपके अंदर रिलेशनशिप से रिलेटेड कोई डिज़ायर पड़ी हुई है, वैसे तो जो इतनी हाई वाइब में आ जाता है जिस चीज़ के लिए वो बहुत सोच रहा होता है पहले, अचानक से वो डिज़ायर या उस चीज़ के थॉट्स भी उसके मन में आने काफ़ी कम हो जाते हैं, बट यही वो टाइम होता है जहाँ पे उसका Reunion हो जाता है, समझ रहे हैं? तो तीसरी चीज़ ये है। तो ये तीन चीज़ें मैंने मेन नोटिस करी हैं जिनके Reunion हुए हैं, ठीक है, कि उनको ट्रिपल टू या फोर टाइम टू की सिंक्रोनिसिटी होती है, और बहुत ज़्यादा लगातार होती रहती है और उसी दौरान उनका Reunion हो गया। दूसरी चीज़, वो बहुत हाई वाइब में होते हैं, बहुत एप्रिसिएशन उनको रिसीव हो रही होती है, उनकी लाइफ में बहुत तरक्की हो रही होती है और बहुत खुश होते हैं वो, और उनकी लाइफ में काफ़ी पावरफुल हाई वाइब्रेशनल लोग जुड़ रखे होते हैं उस दौरान। And last but not least, जो ड्रीम वाला है, उनको ड्रीम में दिखाई देगा कि उनका एक सामंजस्य बैठा हुआ है उनके पर्सन के साथ, बहुत ही काम रिलैक्स एनर्जी में वो एक दूसरे के साथ बहुत पीसफुल और हैप्पीनेस की एनर्जी में है। तो ये तीन चीज़ें तो मेन हैं, जब आपका Reunion होगा तो ये तीन चीज़ें आपके साथ घटित होंगी। ओके, तो that's it, ये था मेरा आज का video. Thank you so much, God bless you all.